रिसेंटली मेरा फेवरेट एक्टर जो मैं काफ़ी मैं उनके काम देखता हूँ वो विकी कौशल है, वो बहुत वर्सेटाइल है।
मॉम मेरी बेस्ट फ्रेंड है, मैं एक दिन भी नहीं जा सकती हूँ बिना उससे बात करना, और वैसा ही है हमारा रिलेशनशिप।
ग्रोइंग अप ऑब्वियसली पापा एक रोल मॉडल था क्योंकि उनका एक्टिंग सब छोड़ो, उनका डिटर्मिनेशन मुझे बहुत अलग लगा।
हम बहुत ही लकी है, हमारी फर्स्ट फिल्म में शंकर एहसान लॉय इरशाद जी ने काम किया है।
नमस्कार, मैं हूं रेहान, आप देख रहे हैं Lehren। दोनों फिल्म रिलीज़ होने वाली है पाँच अक्टूबर को। इस फिल्म को डायरेक्ट किया है अवनीश बड़जात्या ने और इस फिल्म के गीत जो लिखे हैं इरशाद कामिल ने लिखे हैं। इसके अलावा म्यूज़िक जो दिया है वो मशहूर म्यूज़िक डायरेक्टर शंकर एहसान लॉय ने दिया है। इस फिल्म से अपनी Bollywood जर्नी शुरू करने जा रहे हैं Sunny Deol के दूसरे बेटे rajveer deol और अपने ज़माने की मशहूर एक्ट्रेस रही poonam dhillon की बेटी paloma dhillon। तो हम ये दोनों हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं। हम इस फिल्म को लेकर इनकी क्या एक्साइटमेंट है और इस फिल्म की शूटिंग के दौरान क्या-क्या एक्सपीरियंस हुए, फिल्म को लेकर कितने एक्साइटेड हैं, उसके बारे में हम बात करेंगे। सर, सबसे पहले स्वागत है आपका।
जी, thank you sir for having.
Ma'am, कैसी है इस फिल्म को लेकर, पाँच अक्टूबर को रिलीज़ होने वाली है, कितने एक्साइटेड हैं आप इस फिल्म को लेकर?
जी, बहुत एक्साइटेड है, बहुत ही नर्वस भी है क्योंकि हमारा हमारी पहली पिक्चर है, um, लेकिन हमारा इतना रिस्पांस पॉजिटिव रहा ऑडियंस से, तो हम बहुत ही एक्साइटेड है और I can't wait कि लोग हमारी फिल्म देखें।
ट्रेलर को काफ़ी पसंद किया गया सर, और जो गाने अभी रिलीज़ हुए हैं वो भी लोग काफ़ी पसंद कर रहे हैं। जब ऑडियंस का इस तरह से रिस्पांस मिलता है, आज ये न्यू कमर, एक हौसला अफजाई होती है कि हाँ हमारे काम को लोग पसंद कर रहे हैं, तो कैसा फील होता है सर?
I think first आप काफ़ी रिलीव हो जाते हैं कि लोग you know appreciate करते हैं आपका you know first performance, और वो थोड़ा नर्वस एनर्जी भी आहिस्ता आहिस्ता आप you know आपके शरीर से वो भी डिसअपियर हो जाता है। पर फिर भी अभी हम इंतज़ार कर रहे हैं अक्टूबर फिफ्थ जब लोग एक्चुअली पिक्चर देखेंगे, वो you know क्या फीडबैक लेकर हम देखते हैं कैसे लोग रिएक्ट करेंगे।
अच्छा, आप दोनों ही स्टार किड्स हैं, तो जो ऑफ़र मिला पहला किस तरह से मिला उसके बारे में थोड़ा सा दर्शकों को बताएं कि जब पहला कॉल आया राजश्री की तरफ से या किसकी तरफ से या डायरेक्टर की तरफ से, अविनाश की तरफ से, अवनीश की तरफ से, तो कैसा रहा वो?
जी जी जी। आ,
ऑफ़र तो ऐसा नहीं आया, हमें बहुत ऑडिशंस देने थे, तो फाइनली जब ऑडिशंस के राउंड्स हमने किए और अवनीश सर और सूरज जी ने हमें चुना तो बहुत ही अच्छा लगा। मुझे वो फ़ोन कॉल अभी तक याद है। I think twenty fifth ऐसा नवंबर को मुझे कॉल मिला अवनीश से, और उसके बाद मैं मम्मी के रूम में भागी और मैं बताया और मैंने बताया था कि मुझे पिक्चर मिल गई और हम बहुत खुश थे। हम लंच पे गए थे, तो वो बहुत ही एक स्पेशल दिन था हमारे लिए।
और आपका सर?
आ, मुझे पता चला कि आ, आ, सूरज बड़जात्या की आ, बेटा एक मूवी डायरेक्ट डायरेक्ट करना चाहे था, तो मैंने you know उनके कास्टिंग डायरेक्टर को फ़ोन किया, बोला मैं इंटरेस्टेड हूँ ऑडिशन के लिए, तो मैंने अवनीश से मिला और मैंने स्क्रिप्ट सुना। तो स्क्रिप्ट मुझे बहुत पसंद लगा और कैरेक्टर को भी, तो मैंने थ्री राउंड्स ऑडिशन किया और दो हफ्ते के बाद मुझे एक फ़ोन कॉल मिला, बोला कि मुझे फ़िल्म मिल गई। तो फिर उसके बाद मैं बहुत और खुश थे और भी नर्वस हो गया कि अच्छा अभी हम शुरू करते।
तो आप दोनों जब सेलेक्ट हुए तो उस दौरान सबसे पहले किसको बताया? आपने भी और आपने भी, मम्मी को बताया या फिर डैडी को बताया?
मैंने पहले मम्मी को बताया और फिर डैड और भैया को बताया।
तो कैसा रिएक्शन रहा मम्मी का?
बहुत खुश थे, बहुत ही प्राउड फीलिंग आई थिंक आया एज पेरेंट्स।
तो क्या सुझाव दिया आपकी मम्मी जो है मशहूर एक्ट्रेस भी रही हैं, तो कुछ टिप्स दिया होगा कि ये जो है प्रेफर करना, ये करना?
टिप्स तो आई थिंक हर रोज़ मिलते हैं मॉम से, uh, लेकिन आई थिंक you know हर एक दिन को एंजॉय करो, हार्ड वर्क करो, पेशेंट पेशेंस रखो। डैड हमेशा कहते हैं कि you know be patient, ये लाइन में कुछ चीज़ें टाइम लेते हैं कभी कभी, एंड um, अगर एक चीज़ आपके तरह नहीं चले तो <laughs> you know it's okay, move on, dwell मत करो इसके ऊपर।
जी। आप सर?
मैंने तो पूरा परिवार को बोला था और सब लोग खुश थे। डैड इतने you know emotions नहीं दिखाते थे, तो इसलिए क्योंकि वो लगता है मेरा फोकस you know ज़्यादा सेलिब्रेशन में जाएगा और काम पे नहीं।
जी।
तो एक्चुअली उस फ़ोन कॉल के बाद मैं अपना काम शुरू किया, स्क्रिप्ट उठाया और मैं I start learning my lines और कैरेक्टर के बारे में अभी फिर रिसर्च शुरू किया।
तो सर जैसा कि ये फिल्म है, फिल्म की कहानी है, आप दोनों का कैरेक्टर जो है पहले ही ब्रेकअप हो जाता है, मतलब दोनों ही टूटे हुए दिल आप बाद में मिलते हैं और दोनों ही एक हो जाते हैं।
जी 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 जी।
तो किस तरह का एक्सपीरियंस रहा शूटिंग के दौरान?
शूटिंग के दौरान हमारे फर्स्ट मूवी में तो आई मीन हर uh, क्योंकि मैंने अपने भाई के पिक्चर में असिस्ट किया तो मुझे मालूम है कितना मेहनत जाता है जब आप एक पिक्चर बनाते हैं।
जी।
तो ऑब्वियसली बहुत uh, तीन बजे सुबह के कॉल टाइम्स या नाइट शूटिंग वगैरह वो सब टीडियस हो होता है, पर क्योंकि मैंने देखा तो थोड़ा एक्सपीरियंस भी मिला पहले से मेरा फर्स्ट मूवी से, तो आई मीन मुश्किल होता है पर you eventually आप you know आपको एक कंफर्ट मिलता है और आप मज़ा आता है एक्टिंग करने में, तो टाइम फ्लाइज।
जी बिल्कुल। तो क्या कोई वर्कशॉप किया था या पहले से कोई एक्टिंग क्लासेस की थी कि हमें पहले से ही डिसाइड था कि आप एक्टिंग में ही आने वाले हैं?
जी जी जी। जी जी जी। स्कूल में मैंने थिएटर किया, मैंने दो नाटक किए स्कूल में और उसके बाद मैंने अलग अलग वर्कशॉप एफटीआई वाले से, एनएसडी वाले से किए। फिर जब मैं ट्वेंटी वन था फिर मैं अब्रॉड गया सिक्स महीने के लिए, एक acting for front of camera का एक वर्कशॉप।
तो वो मेरा
मैं आपने कैसी तैयारी की? पहले से कोई एक्टिंग स्कूल या फिर?
जी, मैंने एक्चुअली मैंने एक फ़िल्म पे असिस्ट किया, मैंने कास्टिंग डिपार्टमेंट पे भी काम किया, मैंने अलग अलग ऑडिशंस लिए, डायलॉग्स दिए, सोर्सिंग किया, फिर ऑब्वियसली वर्कशॉप्स किए और बहुत ऑडिशंस दिए, तो वो भी एक प्रैक्टिस हो जाता है, you know confidence बढ़ जाती है। या
तो पहले से ही डिसाइड था कि मतलब एक्टिंग की फील्ड में ही जाना है या फिर एक्ट्रेस ही बनना है या फिर लीड एक्टर ही बनना है इस फिल्म के लिए?
आई थिंक जब मैं बच्ची थी ऐसे नहीं सोचा था मैंने। आई थिंक जब मैंने कॉलेज ज्वाइन किया था और बी एम एम कोर्स मैंने किया, वो बहुत ही क्रिएटिव कोर्स है, हमने स्किट्स स्किट्स और प्लेज किए थे उसमें, तो पहली बार एक्टिंग उसमें हुआ था और बहुत पसंद आया, बहुत खुश महसूस वो जो आती है ना कुछ काम करने के बाद वो अंदर से खुशी, तो वो मुझे मिला था। तो मैं बहुत ही क्यूरियस थी कि मुझे इसको और एक्सप्लोर करना है, तो मैंने वर्कशॉप्स और ये सब का ट्रेनिंग चालू किया और कभी वापस नहीं देखा मैं, वो ही गो, एक गोल बन गया था फिर।
अच्छा, जी जी। फिल्म का जो टाइटल म्यूज़िक है, टाइटल सॉन्ग है दोनों, वो काफ़ी लोग पसंद कर रहे हैं और उसे बनाने में भी काफ़ी क्रिएशन लगा और बहुत ही खूबसूरत तरीके से उसे फिल्माया गया। इस गाने की शूटिंग का कुछ अगर किस्सा याद हो, किस तरह से तैयारी की आपने?
आई थिंक हमारे uh, पहली बार हमने लिप सिंक किया, तो वो forty eight frames per second में, मतलब you know the song is running twice as fast, तो वो थोड़ा चैलेंजिंग था, पर हमने काफ़ी प्रैक्टिस किए थे।
हम्म। या बहुत फास्ट चलता है लिरिक्स, तो आपको बहुत फास्ट बोलना पड़ता है और स्क्रीन पे स्लोमो में दिखाई देता है, तो
ये एक रैप की तरह बन जाता है। <laughs>
तो सर अगर हम आपकी बात करें तो जैसे आपके बड़े भाई करण ने खुद पिता की ही प्रोडक्शन से लॉन्च किया गया, उन्हें उनकी पहली फिल्म मिली, तो आपने कभी ऐसा नहीं सोचा कि मैं पिता के प्रोडक्शन या दादा की प्रोडक्शन जो है उसके ज़रिए लॉन्च हूँ या फिर दूसरे बैनर से लॉन्च हूँ?
जी। आ, मैं इतने सारे you know कौन सा बैनर मुझे you know मेरा बड़ा लॉन्च जैसे लोग सोचते हैं, शायद मैं ये सब सोचता हूँ, लेकिन मैं इतना इतना सोचता नहीं इसके इसके बारे में। मेरा इंटरेस्ट एक्टिंग में था, शायद if I did theatre also मैं काफ़ी खुश रहूँगा, क्योंकि सोली मेरा इंटरेस्ट एक्टिंग में था। तो मैं इतना you know मेरा करियर ऐसा होना चाहिए, I should get launch by them, इन सारी चीज़ों के बारे में मैं इतना सोचता नहीं हूँ।
तो क्या आइडियल लेकर चल रहे हैं कि हम इस तरह का एक्टर बनेंगे? जैसे पापा आपके तो ग्रेट एक्टर ही हैं, अभी हाल ही में गदर टू रिलीज़ हुई तो उसका परिणाम सबके सामने ही है, लेकिन आइडियल किसको मानते हैं?
जी जी जी
जैसे पहले ज़माने के लोग जो बीच में की जनरेशन आई उसे दिलीप कुमार को मान या राज कपूर को, तो आज के ज़माने में आप किसे आइडल लेकर आगे बढ़ेंगे कि हम इस तरह की एक्टिंग करेंगे या इस तरह का एक्टर बनने की कोशिश करेंगे?
आई थिंक रिसेंटली मेरा फेवरेट एक्टर जो मैं काफ़ी मैं उनके काम देखता हूँ वो विकी कौशल है। वो बहुत वर्सेटाइल है, वो आर्ट मूवीज़ भी कर सकता है, कमर्शियल मूवी कर सकता है। आई थिंक मेरा दूसरा बहुत बड़ा इन्फ्लुएंस है is the late great Irrfan Khan.
वो बिल्कुल you know जब आप कमर्शियल मूवी करते हैं थोड़ा आप थोड़ा एटीट्यूड भी चेंज हो जाता है, हीरो की तरह आप कोशिश करते हैं बनने के लिए, पर जब वो कमर्शियल मूवी करता है वो ये सारे you know फालतू चीज़ों के बारे में सोचता है नहीं, तो वो एक बड़ा इन्फ्लुएंस था।
तो अभी तो ये रोमांटिक फिल्म है, किस तरह की मूवी प्रेफर करेंगे? एक्शन थ्रिलर मूवी या रोमांटिक मूवी ही आगे जो ऑफर आएंगे, क्या, क्या आपको ज़्यादा इंटरेक्ट करता है कि इस तरह की फिल्में मैं करना चाहूँगा, पहली पसंद करूँ?
आ, सर मैं कुछ भी करूँगा। <laughs> आज अभी, अभी मैं न्यू कमर हूँ, तो जो भी मौका मिलेगा एक्टिंग करना तो मैं वो करूँगा। तो मेरा कोई ऐसा प्लान नहीं है next movie has to be an action movie या रोमांटिक मूवी। मैं हॉरर मूवी भी करूँगा, कॉमेडी भी करूँगा, जो भी है मुझे अच्छा लगा स्क्रिप्ट या कैरेक्टर को, मुझे लगता है मैं ये कैरेक्टर का जस्टिस कर सकता हूँ, मैं वो मूवी करूँगा।
आप अपने परिवार में किसे आइडल मानते हैं, पापा को या फिर अंकल बॉबी देओल को या फिर दूसरा अभय देओल जी को? सभी वर्सेटाइल एक्टर हैं, हर तरह की भूमिका सभी ने की।
जी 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 जी। ग्रोइंग अप ऑब्वियसली पापा एक रोल मॉडल था, क्योंकि उनका एक्टिंग सब छोड़ो, उनका डिटर्मिनेशन मुझे बहुत अलग लगा। कोई you know कोई छुट्टी नहीं लेता है, संडे भी वो काम करता है। तो ऑब्वियसली 22 इयर्स लेटर उनका हिट फाइनली हुआ, तो जो उनका डिटर्मिनेशन देखकर मैंने वो मुझे बहुत इन्फ्लुएंस करता है।
अच्छा, पापा या मम्मी आपकी कोई किस्से ऐसे बताते हैं पुराने ज़माने के जो उनके साथ शूट के हुए आपको याद है? जैसे हमको भी याद है कि जब उन्हें पहला ब्रेक मिला था यश चोपड़ा जी ने उनकी फ़ोटोज़ देख के मैगज़ीन में उन्हें सेलेक्ट किया था और उन्हों वो उस दौरान पढ़ाई पूरी कर रही थी। तो इस तरह के कोई किस्से शेयर करती हैं मम्मी गुजरे ज़माने के कुछ?
आई थिंक आपने ही पहला वाला स्टोरी कहा था कि यश जी ने मॉम को सिलेक्ट किया, देखते ही you know she found her so beautiful that selection ऐसे ही हो गया था।
जी।
Of course mom Miss India भी थे एंड आई थिंक मॉम ने पंद्रह साल पे काम शुरू करना किया है और आज तक काम कर रहे हैं।
जी।
तो मॉम ने प्ले प्लेज किए हैं, ओ टी टी में भी परफॉर्म किया है, you know फिल्में किए हैं। So it's just a very inspiring to see that.
किस तरह के एक्ट्रेस के रूप में आप मम्मी को देखती हैं? मतलब वो एक्ट्रेस ज़्यादा बेटर लगती हैं कि माँ के रूप में?
<laughs> वो तो आई डेफिनेटली अलग अलग रोल्स है ना। आई थिंक एक माँ का रोल एक बिल्कुल अलग हो जाता है और एक act, actors role is very different ना। एक्टर्स तो कैरेक्टर्स प्ले करते हैं, बट एज अ मॉम मैं मॉम की मॉम मेरी बेस्ट फ्रेंड है, मैं एक दिन भी नहीं जा सकती हूँ बिना उससे बात करना, और वैसा ही है हमारा रिलेशनशिप।
अच्छा, आप किसे आइडल मानती हैं इस इंडस्ट्री में?
डेफिनेटली मॉम मेरी बिगेस्ट इंस्पिरेशन है। जैसे मैंने कहा था पंद्रह साल पे उन्होंने काम करना शुरू किया और आज तक काम कर रहे हैं एंड uh, बहुत अलग अलग टाइप्स के रोल्स प्ले किए हैं, अलग अलग मीडियम्स में एक्सप्लोर किए हैं एंड uh, अगर वो घर पे आप देखते हैं बचपन से, you know आप कैसे इंस्पायर नहीं हो सकते हैं।
अच्छा, शूटिंग के दौरान कोई सबसे मुश्किल शॉट रहा हो जो दिक्कत हुई हो आपको करने की, इसे काफ़ी मेहनत, काफ़ी हार्ड वर्क लगा, और सबसे इजी कौन सा शॉट याद हो अगर आपको रिमेंबर दर्शकों को बताना चाहें आप दोनों लोग?
हाँ, I think uh, हमारे पोस्टर के शूट जो हम दोनों uh, समुंदर के किनारे पे बैठे हैं, वो उस दिन बहुत गर्मी थी और बहुत टूरिस्ट भी आए थे, तो हम दोनों शादी के कपड़े में बैठ के वो सब लोग you know swim where में है, ऐश करें आसपास, और लोग चिल्ला रहे भी थे, कोई गालियाँ भी दे रहे थे और हम दोनों काफ़ी फोकस भी था।
जी।
पानी के अंदर बहुत करीब भी थे लोगों, क्योंकि पब्लिक बीच था you know, तो नौ बजे तक बहुत क्राउडेड हो गया था और वो कमोनो ड्रैगन्स वो आइलैंड पे बहुत थे, तो <laughs> we had to be careful of that also.
हम्म। हमारे डीओपी भी you know समुंदर आस आस पास आ रहा था।
हाँ एग्जैक्टली, चीरू सर के एक्चुअली पैर पानी में थे, कैमरा इक्विपमेंट पानी में था एक्चुअली, तो हमें बहुत वो फास्ट फास्ट करना पड़ा।
जी।
It was a very
shooting के दौरान कोई ऐसी डांट पड़ी हो कि, कि क्या कर रहे हो, ऐसा करो वैसा करो, ऐसा कुछ?
ये अब तक मेरा एक्सपीरियंस नहीं हुआ। <laughs>
क्या था आपका सवाल?
शूटिंग के दौरान अगर
Did anyone yell at you while shooting?
What? Sorry?
Shooting के दौरान अगर कोई डांट पड़ी हो डायरेक्टर की तरफ से कि
ओह नहीं, बिल्कुल नहीं यार। एक्चुअली बहुत ही स्मूथ रहा हमारे साथ, टच वुड you know.
सब कुछ।
हमने बहुत तैयारी भी की एक्चुअली फ्लोर्स जाने से पहले, तो जब जब हम फ्लोर्स पे थे तो बहुत आसान था, वी वो वेरी वेल प्रिपेयर्ड और एक फ्रेंडशिप बिल्ड हुआ था हम तीनों में, तो इट वाज ग्रेट।
मम्मी भी शूटिंग के दौरान सहयोग करने, हेल्प करने आप आई थी, तो इस तरह की जब वाक़े होते हैं कि जब माता-पिता शूटिंग सेट पे आते हैं तो कितना प्रोत्साहन मिलता है?
बहुत ही इमोशनल मोमेंट्स है आई थिंक। जब पाप जब मेरे पापा पहली बार आए थे फिल्म सेट पे, हमारा पहला दिन था शूट का, तो बहुत दोनों के लिए बहुत इमोशनल था। I don't think पापा अंदर आए थे, वो बाहर वेट कर रहे थे। Um, और मॉम भी दो तीन गाने पे आए थे, बैंकॉक भी आए थे मॉम, तो बहुत ही अच्छा लगा मुझे कि मेरी जर्नी फाइनली शुरू हो रही है और मॉम मेरी फिल्म फिल्म सेट पे आ सकते हैं, तो बहुत ही स्पेशल था।
आपका सर बताइए, दादाजी धर्मेंद्र भी आए थे सेट पे, आपको क्या मैसेज दिया, क्या खास टिप दिया? आपके परिवार में तो सारे ही वर्सेटाइल एक्टर हैं।
जी जी जी, वो आ, ऐसे सरप्राइज़ किया एक दिन मुझे, और वो उस दिन मेरा बहुत बड़ा सीन था, काफ़ी लंबा मोनोलॉग था, तो उसके सामने मैं बिल्कुल चुप हो जाता हूँ। मुझे ऐसा you know इतना बड़ा लेजेंड है मेरे सामने, तो I feel like I am not even worthy कई बार।
जी जी।
बट उसने आ, गले लगा के जस्ट बोला रिलैक्स, तो मैं देख सकता हूँ आप कैरेक्टर में हो तो किल it. <laughs>
Trailer की लॉन्चिंग के मौके पे भी उन्होंने ही लॉन्च किया, तो ये फीलिंग कैसी होती है कि जब परिवार का कोई सदस्य और वो भी इतना वर्सेटाइल और लीजेंड एक तरीके से सिनेमा के लिए, तो कैसी फीलिंग होती है बच्चे के रूप में, परिवार के रूप में?
जी जी। जी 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 जी। आई थिंक आप हम्बल हो जाते हैं, you No आप बिल्कुल ग्रेटफुल हो जाते हैं कि uh, वो बहुत खुश भी हैं मेरे काम से, तो मैं जस्ट चुप हो जाता हूँ और मैं you know thank God कि मैं मेहनत थोड़ा पे ऑफ हुआ।
ji. फिल्म का सबसे ज़्यादा बेस्ट पार्ट कौन सा? फर्स्ट हाफ ज़्यादा आपको लगा, आपके दिल के करीब लगा कि और या सेकंड हाफ लगा, कौन सा हिस्सा सबसे आप ज़्यादा आपको दिल को छू गया?
कैसे कैसे आंसर करें आप? पूरी पिक्चर हमारे लिए बहुत ही स्पेशल है।
हम आ, हमने लीनियर भी शूट नहीं किया तो हमारे क्लाइमैक्स पहले फिर फर्स्ट सीन्स लेटर, तो हर दिन चैलेंजिंग दिन है। मैं ये, मैंने ये सीखा था, मैंने बहुत इंटेंशन लगाया अपने अपने बड़े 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 मोनोलॉग्स को लेकर, फिर छोटे सीन्स एक डायलॉग्स को लेकर मुझे सोचा ये काफ़ी आसान होगा, पर एक्चुअली मेरा डिफ़िकल्टीज उस ईजी सीन्स में था क्योंकि आपका सारे अटेंशन बड़े बड़े सीन्स में जाते हैं और भूल जाते कि हर सीन बड़ा ही है। अगर आपके पास डायलॉग्स है, डायलॉग्स नहीं है, वो एक सेइंग सेइंग है इंग्लिश में ना, there is no small roles, only small actors.
जी जी।
तो वो मैं बिल्कुल सीख गया <laughs> उस वक्त।
अच्छा, ट्रेलर में कई बार ट्रेन और इस तरह के पंचिंग लाइन छोटी-छोटी का जिक्र हुआ है, तो इसका क्या डिफाइन करना चाहेंगे ऑडियंस को कि किस नई जनरेशन को जो आ रही है, एक दूसरे से प्यार कर रही है, क्या मैसेज देना चाहेंगे उसके लिए?
जी। कि आप स्टबन मत बनो, आप जो सच्चाई से आप, आप उस ट्रुथ से आप दौड़ रहे हो वो उस चीज़ से मत भागो और एक आप खुद को एक एक्सेप्ट करो, फिर आप मूव ऑन कर सकते हो, क्लोजर मिल सकते हो। I think वो सबसे मुश्किल मुश्किल चीज़ है हर इंसान के लिए, you know to accept the harsh truth. तो I think you need to, कई बार सेल्फ रिफ्लेक्शन होता है, वो बहुत ज़रूरी, बहुत ज़रूर होता है।
आप मैम?
जी, जैसे राजवीर ने कहा था, सेल्फ एक्सेप्टेंस I think पहला स्टेप होता है, फिर उसके बाद building your confidence and facing the truth, I think that is the most important thing.
अच्छा, फिल्म का म्यूज़िक सबसे अहम होता है किसी भी फिल्म को सक्सेस करने के लिए। म्यूज़िक जाहिर सी बात है शंकर एहसान लॉय ने दिया है, वो एक नोटेड लीजेंड हैं और जिन्होंने बहुत कामयाब फिल्में दी हैं। तो इस फिल्म के म्यूज़िक के बारे में क्या डिस्क्राइब करना चाहेंगे ऑडियंस को?
I think बहुत बढ़िया म्यूज़िक बनाई है।
हम बहुत ही लकी है, हमारी फर्स्ट फिल्म में शंकर एहसान लॉय इरशाद जी ने काम किया है और राजश्री के फिल्म्स के गाने इतने ब्यूटीफुल है, you know हर एक गाना में एक स्टोरी होता है, तो हमारी फिल्म में भी हर एक गाना स्टोरी को आगे लेता है, तो बहुत प्रोफाउंड मीनिंग हो जाता है, you know पूरी एल्बम फ्रॉम स्क्रैच बनी है, सेवन सॉन्ग्स, और इतना ऑथेंटिक म्यूज़िक आजकल मिलता नहीं है, तो हम बहुत ही एक्साइटेड हैं and very grateful for that.
Personally आप लोग कितना पसंद करते हैं म्यूज़िक को?
मैं तो फेवरेट गाना चुन भी नहीं सकती हूँ ऑनेस्टली। हर शूटिंग के बाद ना हम तीन चार दिन के लिए मैं वो गाना गाती थी और वो एक साइन है ना, इतना कैची है वो गाना, मैं चुन नहीं सकती फेवरेट गाना, पर अगर आप पूछ रहे हो तो I think दोनों टाइटल ट्रैक।
सेम।
कुछ अगर गुनगुनाना चाहें दो लाइन।
I am not a singer.
नहीं नहीं, मुझे मुझे गाना को ख़राब नहीं करना।
आपने सुना गाना, आप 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 सिंग करो ना हमारे लिए।
अच्छा, कुछ प्रोजेक्ट आने वाले अगर उसके बारे में बताना चाहें तो।
सॉरी सर, मैं इसके बारे में कुछ नहीं बोल सकता हूँ।
या आई थिंक अभी तक बातें चल रही है तो उसके बेटर है कि कुछ जब तक ऑफिशियल नहीं हो जाते उसके बारे में नहीं बात कर सकते हैं।
और कुछ मैसेज अगर देना चाहें दर्शकों को, फिल्म देखने के लिए पाँच अक्टूबर को रिलीज़ हो रही है, क्या कुछ अपील करना चाहें?
प्लीज़ देखो हमारे पिक्चर जो रिलीज़ हो रहा है फिफ्थ अक्टूबर दोनों। होपफुली आप सब लोग को पसंद आए और you know जो भी आप हार्ट ब्रोकन आदमी या लड़की हो, आपको क्लोजर भी मिल सकते हैं।
हमारी फिल्म दोनों पाँच अक्टूबर को रिलीज़ हो रही है एंड दिस इज़ ये राजश्री फिल्म है, लेकिन एक नया मॉडर्न टेक है इसमें, तो होपफुली ये नए ऑडियंसेस को भी थिएटर्स में लेके आएंगे। And yeah excited, please go watch.
अच्छा, एक आखिरी सवाल सर, अपने टू फ्लोर पे जा रही है ऐसा सुना जा रहा है, तो क्या आप उसमें हैं या फिर करण जी और पापा या फिर दादाजी की पूरी फैमिली आप हैं उसमें कहीं?
सर अगेन मैं इसके सब सारी चीज़ों के बारे में मैं माफ़ कीजिए, इसके, इसके मैं कोई कमेंट नहीं कर सकता इसके बारे में।
चलिए, बहुत बहुत जो है शुक्रिया आप दोनों का ही इस फिल्म के लिए और बहुत बहुत बधाई हो आने वाले फ्यूचर के लिए भी।
Thank you sir, thank you.
ये थे rajveer deol जी और paloma dhillon जो इस फिल्म के बारे में बात कर रहे थे। कैमरामैन खालिद के साथ रेहान हुसैन, Lehren, मुंबई।